हेलो दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। हम आपके लिए फिर सोशल साइंस का क्वेश्चन लेकर ये भी क्वेश्चन वीवीआई क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आने के बहुत से बहुत अधिक संभावना है। ये क्वेश्चन बड़े मार्क में आते हैं। चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं और इसका आपको समझाते हैं, एक बार आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन है, साइमन कमीशन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए अथवा साइमन कमीशन का गठन क्यों किया गया और भारतीयों ने इसका विरोध क्यों किया। ठीक है, चलिए इसका उत्तर पढ़ते हैं। 1919 के भारत सरकार अधिनियम में यह व्यवस्था की गई थी कि 10 वर्ष के बाद एक ऐसा आयोग आयोग नियुक्त किया जाएगा जो इस बात की जांच करेगा कि इस अधिनियम में कौन-कौन से परिवर्तन संभव है। भारत सरकार द्वारा एक अधिनियम का गठन हुआ था जिससे आपको पता चलता है कि इसमें कौन-कौन से परिवर्तन संभव है। ठीक है, अतः ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने समय से पूर्व सर जॉन साइमन को नेतृत्व में 8 नवंबर 1927 को साइमन कमीशन की स्थापना की। ठीक है, ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार जो था 8 नवंबर 1927 को साइमन कमीशन की स्थापना की। ठीक है, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। इसके सभी 7 सदस्य अंग्रेज थे। इस कमीशन में किसी भी भारतीय को शामिल नहीं किया गया, इसमें कोई भी भारतीय शामिल नहीं था। ठीक है, जिसके कारण भारत में इस कमीशन का तीव्र विरोध हुआ। कोई भारतीय शामिल नहीं था, जिसके कारण क्या लोग ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया। ठीक है, विरोध एक विरोध का एक और मुख्य कारण यह भी था कि भारत के स्वशासन के संबंध में निर्णय विदेशों द्वारा द्वारा किया जाना था। ठीक है, यदि भारत कोई बीच कोई बात चले तो विदेशी कोई इसका निर्णय नहीं ले सकता, इसी मेन कारण यही था। ठीक है, 3 फरवरी 1928 को बंबई पहुंचने पर कमीशन का स्वागत हड़तालों, प्रदर्शनों और काले झंडों से हुआ था हुआ तथा साइमन वापस जाओ के नारे लगाए गए। जब ये पहुंचा तब प्रदर्शनों और काले झंडे से उसका स्वागत हुआ और नारे यही था कि वापस जाओ साइमन, वापस जाओ। ठीक है, साइमन कमीशन की नियुक्ति से भारतीय दलों में व्यापक आपसी फूट एवं मतभेद की स्थिति से उबरने में एक राष्ट्रीय आंदोलन को उत्साहित करने में सहयोग मिला। ठीक है, आपको इसको हम संक्षेप में बताए हैं, आपको इतना ही एग्जाम में लिखना है, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। ठीक है, देख लीजिए, वीडियो आपको अच्छा लगे हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।